नमस्कार, मैं हूं गिरिजेश वशिष्ठ, Knocking News में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे कि किस तरह से पूरी दुनिया पे अमेरिका की हुकूमत सोशल मीडिया के ज़रिए चलती है और वो किस तरह से पूरी दुनिया को इन्फ्लुएंस करने की ताकत रखता है। भारत में सोशल मीडिया को नियंत्रित करने के लिए जो कानून आ रहे हैं उनका बहुत विरोध हो रहा है। विरोध होना भी चाहिए क्योंकि वो लोगों की अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता से जुड़ा हुआ मामला है। दूसरा, हमने अतीत में देखा कि हमारे चुनावों को प्रभावित करने की कोशिश हुई सोशल मीडिया का इस्तेमाल करके, और भारत में भड़काऊ दंगे फैलाने वाली सामग्री जो होती है उसको भी कुछ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स ने, ख़ासतौर पर फेसबुक पे ये आरोप लगा था, उनकी अंखी दास जो थी, उनको जो कंट्री हेड थी, पॉलिसी हेड थी हिंदुस्तान की, उनको छोड़ना पड़ा था। तो जब ये स्थिति हो तो उस पर बहस भी होती है, लेकिन इस पूरी बहस के बीच में एक बात बार-बार आती है कि भैया हमारी जो स्वतंत्रता है अभिव्यक्ति की, उस पर डाका कौन डालेगा, अमेरिका डालेगा या भारत की सरकार डालेगी? झगड़ा इस पे हो रहा है और हम चाहते हैं कि हमारी स्वतंत्रता कायम रहे। कोरोना से जुड़ा हुआ क्या मसला है, किस तरह से नीतियों में बदलाव हो रहा है, किस तरह से एक चीज़ जो पहले गुनाह थी वो साफ हो गई, सब पे हम बात करेंगे। कहीं मत जाइएगा, चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए।
नमस्कार, मैं हूं गिरिजेश वशिष्ठ।
कहता है कि सरकार अगर चाहे तो कल 30 से 35 रुपये पेट्रोल का दाम कम हो सकता है, आया होगा।
ज़्यादा लोग जुड़े हैं, कम लोग जुड़े हैं।
कई बार हम अपने दिमाग के जो सवाल हैं ना उनको नज़रअंदाज कर देते हैं। बेहद दर्दनाक, बेहद शर्मनाक और दिल दहलाने वाली दास्तान है।
अब एक साल
जो गरीब आदमी है उसके लिए रेल में यात्रा करना करीब करीब नामुमकिन हो जाएगा। नमस्कार, जय हिंद।
ये मैंने वादा।
मैंने परसों एक वीडियो बनाया था और उसमें बताया था कि किस तरह से जो post covid new world order के हालात बन रहे हैं, किस तरह से कोविड ख़त्म होते होते अमेरिका की बड़ी ताकतें, अमेरिका की कह रहा हूँ माफ़ कीजिएगा, दुनिया की बड़ी ताकतें इस धरती पे कब्जा जमाने के लिए या कहें अपना रुतबा बढ़ाने के लिए, अपनी ताकत बढ़ाने के लिए नए-नए हथकंडे चल रहे हैं। और इस हथकंडों के बीच में एक उदाहरण आया था CORONAVIRUS के की उत्पत्ति का, उसके ओरिजिन का। पहले जो अमेरिका कहा करता था कि CORONAVIRUS जो है वो lab में बना, बाद में वो अमेरिका कहने लगा कि नहीं वो तो नेचर से आया। अब उस अमेरिका ने फिर से चीन को लपेटने के लिए या दबाव बनाने के लिए, ये हम अंदाज़ा लगा सकते हैं, हम नहीं जानते उनके दिमाग में क्या है, फिर से जांच करनी शुरू कर दी है। जो बिडेन जो हैं अमेरिका के राष्ट्रपति, उन्होंने ये आदेश दिया है कि ये जो CORONAVIRUS है इसका ओरिजिन, इसकी उत्पत्ति पता लगाइए, क्या किसी lab से हुई, एक्सीडेंटली किसी lab से निकला या ये प्रकृति से आया, इस पे साफ स्पष्ट तस्वीर चाहिए। 90 दिन का समय उन्होंने दिया है अपने देश की इंटेलिजेंस एजेंसीज़ को, जो 17-18 एजेंसीज हैं उनका मिला के एक पूरा एक जो बॉस है उसने उसको ये जिम्मेदारी दी गई है। और अब अमेरिका के जासूस और इन्वेस्टिगेटर लग गए हैं ये पता लगाने में कि ये वायरस आ से आया कहाँ से, 90 दिन है और उसके अंदर उनको बताना है। मैं ज़्यादा पीछे ले जाना नहीं चाहूँगा। इराक के राष्ट्रपति सद्दाम हुसैन पर वेपन ऑफ मास डिस्ट्रक्शन, सामूहिक तबाही के जो है हथियार हैं उनके पास, ये आरोप लगाकर सद्दाम हुसैन के ऊपर हमला कर दिया गया था, इराक को तबाह कर दिया गया। बाद में सच सामने आया कि उनके पास ऐसा कुछ नहीं था, उनको सिर्फ निशाना बनाया गया, एक बहाना बनाकर हमला किया गया। तो इस तरह से महाशक्तियाँ एक दूसरे पे असर डालती हैं। लेकिन आप कहेंगे कि मैंने बातचीत सोशल मीडिया से शुरू की थी और मैं यहाँ कैसे आ गया। बातचीत सोशल मीडिया की ही है। फेसबुक ने अपनी पॉलिसीज़ बदल दी हैं। कल तक, कल तक का मतलब कुछ समय पहले तक, अगर आप फेसबुक पर ये लिखते कि वायरस जो है वो चाइना की lab में बना है या किसी और lab में बना है और इसको lab में तैयार किया गया है मानवता के ऊपर नुकसान पहुंचाने के लिए, तो फेसबुक आपकी पोस्ट को उड़ा देता, डिलीट कर देता, क्योंकि वो ये मानता था कि ये कॉन्स्पिरेसी थ्योरी है, ये बकवास है, इसका कोई अर्थ नहीं है। फेसबुक ये इसलिए मानता था क्योंकि डब्ल्यू एच ओ इस पर इन्वेस्टिगेशन कर चुकी थी, डब्ल्यू एच ओ इस पर जांच कर चुकी थी और 200 पन्ने की रिपोर्ट एक बाकायदा तैयार हुई थी, जिसमें उस lab में जाके, उस इलाकों में जाके कई तरह की चीज़ों की पड़ताल करके और ये पता लगाया गया था कि ये वायरस lab से नहीं बना है, इसको डब्ल्यू एच ओ जो टॉप का दुनिया का संगठन है वो उसको क्लोज़ कर चुका है। इसलिए फेसबुक भी कहता था कि ये सब फालतू की कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज हैं, वायरस जो है नेचुरल तरीके से आया है और ज़्यादा अंदाज़ा इस बात का था कि वो चमगादड़ से आया है। अब क्या हुआ कि अमेरिका ने ये कहना शुरू कर दिया कि वायरस जो है वो वहाँ कुछ लोग बीमार हुए थे उसी दौरान, इसी तरह के सिम्टम्स थे वुहान में, इसलिए हो ना हो उस लैबोरेटरी से निकल के आया है, उसी लैबोरेटरी के जो वैज्ञानिक थे वो बीमार हुए थे। तो इसके आधार पे वो डॉक्टर फाउची की खिंचाई हुई, यो भी मैंने एक वीडियो बनाया था, आपने देखा होगा, जिसमें मैंने आपको बताया था कि किस तरह से खुद सीनेट में जो अद-, अ, अमेरिका के सांसद हैं वो आरोप लगा रहे हैं कि खुद अमेरिका की, अ, जो लेबोरेटरीज़ हैं उसमें बहुत ख़तरनाक टाइप का वायरस बन रहा है। तो अब फेसबुक ने अपना रुख बदल दिया है और अब फेसबुक ने कहा है कि अगर आप कहेंगे कि ये कॉन्स्पिरेसी थ्योरी नहीं, नहीं है, अब ये विवादित चीज़ हो गई है, अब अगर आप फेसबुक पे लिखेंगे कि ये lab में बना तो फेसबुक उसको उड़ाएगा नहीं, क्योंकि अमेरिका की सरकार ने कह दिया है कि ये lab में बना है तो वो विवादित हो गया है।
एक चीज़ जो कल झूठ थी वो आज सच हो गई है और जो आज जो सच थी वो झूठ हो गई है, भले ही डब्ल्यूएचओ ने कुछ कह दिया हो। और ये झूठ और सच जो है वो सोशल मीडिया पे हुई है, मतलब वो आपकी अभिव्यक्ति को दिशा दे रहे हैं कि आपको यही बोलना पड़ेगा और वही बोलना पड़ेगा। ट्विटर ने कहा है कि हम इस पर कड़ी नज़र रखेंगे और जो दुनिया के जो बड़े-बड़े अलग-अलग जो हेल्थ अथॉरिटीज़ हैं उनके संपर्क में रहेंगे, उसके आधार पे अपनी नीति तय करते रहेंगे। गूगल की नीति स्पष्ट है। गूगल कहता है जिस चीज़ पे पूरी विश्व बिरादरी की कंसेंसस है, जिस पे उनके बीच में एक सहमति है, उस चीज़ को वो फैक्ट मान के चलते हैं। और ये जो मसला है इसमें सहमति चूंकि नहीं है, इसलिए इस पे उनकी नीति खुली हुई है, कोई चाहे तो इस बारे में बात कर सकता है। वो आपका वीडियो डिलीट नहीं करेंगे और आपको दंडित भी नहीं करेंगे। बहरहाल इस बात का सवाल है कि कैसे एक सरकार की नीति बदलने के साथ ही सब कुछ बदल जाता है। अभी सितंबर में जब कैंपेन शुरू हुआ था राष्ट्रपति के चुनाव का, तो डोनाल्ड ट्रंप कहते थे कि ये तो कुंगफू की तरह एकदम खालिश चाइनीज़ वायरस है, पूरा इलेक्शन उस पर लड़ा। अभी हाल में फॉक्स न्यूज़ में जब एक इंटरव्यू देते हुए बोल पड़े कि नहीं नहीं, मुझे बहुत कम इस बात का शक है कि वो वहाँ पैदा हुआ। हो क्या रहा है? हो ये रहा है कि अब जो बिडेन ने ऑर्डर दिए इंक्वायरी के, इसको लेकर भी वाइट हाउस से बयान आया है कि तीन महीने बाद जब इंक्वायरी होकर रिपोर्ट आएगी कि ये वायरस lab में बना कि नहीं बना, तो ये हम बताएंगे नहीं, ये हम ज़रूरी नहीं है कि आपको बताएं, जनता को बताएं, देश को बताएं, दुनिया को बताएं कि वायरस lab से आया कि नहीं आया, जांच का नतीजा क्या निकला। इससे आप अंदाज़ा लगाइए कि किस तरह से किस तरफ दबाव बनाने की कोशिश हो रही है और सोशल मीडिया की जो नीतियां हैं उसमें जो आपकी अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता वो कैसे बदली जा रही है। भारत की सरकार अलग दबाव बना रही है, वो कह रही है कि जब हम बोलें, एक फ़ोन करें आपको, झट से आपका वो वीडियो वीडियो हट जाना चाहिए, आपके पास 24 घंटे एक आदमी रहना चाहिए। कोई भी आदमी अगर रिपोर्ट कर दे किसी वीडियो को, किसी रिपोर्ट को, किसी खबर को पूरे इंटरनेट पे, तो आपको जो है वो उस पर 24 घंटे के अंदर आपको बताना पड़ेगा कि भाई वीडियो हमने देख ली है, आप हमको आपकी वो शिकायत मिल गई है, और 7 दिन के अंदर आपको उस पर कुछ ना कुछ निराकरण करना पड़ेगा। और ये जो कुछ आपने निराकरण किया है इसकी रिपोर्ट सरकार को देनी पड़ेगी। देखने में ये बहुत, बहुत कुछ सरल और सुविधे भरा लगता है, लेकिन जब एक एक पार्टी के पास में हज़ारों हज़ारों लोग सोशल मीडिया सेल में बैठकर ट्रोलिंग कर सकते हैं, तो वो लोग किसी भी वीडियो को कब हटवाना है, कब लगवाना है, बड़ी आसानी से कर सकते हो। सरकार के लिए काम तो बहुत आसान हो जाएगा। और हमारी सरकार का रिकॉर्ड है, उसने कई बार कई सच्ची चीज़ों को भी हटवाया है और झूठी चीज़ों को भी बचाने की कोशिश की है। फेसबुक का उदाहरण आपके सामने है कि किस तरह से फेसबुक में जो है वो दंगाई सामग्री बीजेपी के पदाधिकारी की भी नहीं हटाई गई। कहा गया बिजनेस इंटरेस्ट है। और किस बिजनेस इंटरेस्ट किसने कहा? जो फेसबुक की पॉलिसी हेड थी। और आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि उनको बिजनेस के तौर पे क्या मिलता होगा। ये मैं आपको नहीं बताना चाह रहा हूँ क्योंकि मेरे पास अभी ताज़ा आंकड़ा नहीं है कि कौन सी पार्टी फेसबुक को कितने पैसे देती है, वो एक अलग कहानी है। लेकिन हम सब के को जो कुछ मिल रहा है जानकारी, आप कहते थे मीडिया बिकाऊ है, नेशनल मीडिया बिकाऊ है, सोशल मीडिया में एक फ्रीडम है, सोशल मीडिया भी किस तरह से फंसा के शिकंजे में ले लिया गया है। जो इंटरनेट एकदम फ्री था वो किस तरह से लपेटे में आ गया, ये इसका उदाहरण है। और इस बात का भी इससे पता चलता है कि जिसकी लाठी उसकी भैंस है। अगर दुनिया में अमेरिका के पास ताकत है तो फेसबुक उसकी बात मान रहा है और अपनी नीतियाँ बदल दे रहा है। आप इसको कह सकते हैं कि उन्होंने किस वजह से बदली, इस वजह से बदली, लेकिन ये तथ्य है जो हम सबके सामने है। ये हालात सारे के सारे बता रहे हैं कि हम किस जगह खड़े हुए हैं, हमारी दुनिया कहाँ खड़ी हुई है, हमारी अपनी हैसियत क्या है। हम जो बड़ी-बड़ी बातें करते हैं कि हमने अपना चैनल बनाया हुआ है, हमारे चैनल का वजूद क्या है। एक खबर जो अमेरिका में केवल अमेरिका के FDA ने जिस बीमारी को कोरोना के इलाज के लिए अप्रूव किया हुआ है, उस बीमारी को बाकी डब्ल्यू एच ओ ने, भारत के FDA ने या भारत के प्रधानमंत्री तक ने कह दिया। भारत का ड्रग कंट्रोलर जनरल होता है और भारत के प्रधानमंत्री ने भी कह दिया कि वो दवा कोरोना पे काम नहीं करती। लेकिन ये बात आप नहीं कह सकते, आप कहेंगे तो आपका चैनल संकट में आ जाएगा और आपके सामने उदाहरण है। मैं इस वाले हिस्से को भी मैं आपको क्या बताऊं कि किस तरह से डाल रहा हूं। बहरहाल पॉलिसी जो है वो उतनी स्वतंत्र नहीं है। जो लोग सोशल मीडिया को इस्तेमाल करते हैं उन्हें नहीं पता है कि पीछे से उस पर कितना नियंत्रण लगातार रखा जाता है, लेकिन वो प्रतिबंधित हैं इन प्लेटफॉर्म्स पे, इसलिए मैं उनको बुला नहीं सकता हूँ। नाम किसी का मैं आपको बताऊंगा नहीं। और एक बात मैं आपको फिर बता दूं, मैं अपनी इंडिपेंडेंट राय रखता हूँ, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि मैं कहीं से जो है वो किसी खास तरह के अभियान का हिस्सा बन गया हूँ। मैं एक्टिविस्ट नहीं हूँ, मैं जर्नलिस्ट हूँ। मेरा काम सच बयान करना है। कई बार मेरे सच से आप सहमत हो सकते हैं, कई बार मेरे सच से आप असहमत हो सकते हैं। मेरा नियम है कि मैं यूट्यूब पर वो बोलूँगा, फेसबुक पर वो बोलूँगा, डेली मोशन पे वो बोलूँगा, इंस्टाग्राम पे वो बोलूँगा, एंकर एफएम पे वो बोलूँगा, जो कि मैं बोलना चाहता हूँ। जिसको मेरे विचार अच्छे लगते हैं मैं उनके साथ जुड़ना चाहता हूँ। मैं लोगों के पीछे दौड़ना नहीं चाहता, मेरे अपने विचार के लिए लोग मुझसे जुड़ रहे हैं। मैं ये नहीं करना चाहता कि भाई हमारे लोगों को आज ये पसंद आएगा तो मैं इस पर बना दूं, उनके जैसा बोलने लगूं। ये काम मेन स्ट्रीम मीडिया कर रहा है, उसको करने दीजिए। मैं वो बोलूँगा जो मुझे अच्छा लगता है। कभी कुछ लोग खुश होंगे, कभी नहीं होंगे, सबके विचार एक जैसे नहीं होते हैं। और मुझे इस पर गर्व है कि मेरे साथ में बहुत सारे लोग जुड़ रहे हैं, मेरा साथ दे रहे हैं। नमस्कार, जय हिंद।